अरे ये क्या हो गया, किसी से लड़के आए हो ना, वेट ट्रेनिंग करने से तो ये होना ही था, हमने पहले ही बोला था। ऐसे कमेंट और क्वेश्चन मुझे काफ़ी ज़्यादा मिले आपकी तरफ से जब मैंने ये स्टोरी पोस्ट की जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो अगर आपको भी जानना है कि cupping therapy क्या होती है और ये मैंने अपने साथ क्यों किया, तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए। cupping therapy की अगर प्रॉपर डेफिनेशन देखें तो मसल फेशिया एंड स्किन के बीच में प्रॉपर सक्शन क्रिएट कर कर उनका एडेशन दूर करना, मतलब जो चिपक जाते हैं उनको एक दूसरे से अलग करना। क्यों? तो ब्लड सर्कुलेशन या ब्लड पास हो सके उस पाथवे में से, उसी को बोलते हैं cupping therapy. ना इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। पहला बेनिफिट होता है मसल फेशिया एंड स्किन के बीच का एडेशन दूर होना, जिससे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। दूसरा, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ना। जैसे ही एडेशन दूर होता है तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, मोमेंट खुलने के साथ साथ जो प्रॉपर न्यूट्रिएंट होते हैं, protein, carbs, fats, vitamin, minerals, amino acid, fatty acid, ये सारे आपके अलग अलग बोन, सॉफ्ट टिश्यू, मसल्स तक पहुंचते हैं। और तीसरा होता है इंजरी की रिकवरी करना, कि इंजरी अगर आपको है तो उसके रिहेब में भी ये यूज़ होता है। तो ये तीन इसके मेजर बेनिफिट, जिस वजह से आपने देखा होगा बड़े बड़े एथलीट्स, ओलंपिक एथलीट्स भी cupping therapy करते हैं, उनकी बैक के पीछे ऐसे मार्क्स आपने बहुत हाईलाइटेड अवस्था में देखे होंगे। तो ये इसके मेजर बेनिफिट्स हैं। कपिंग किसको करवाना चाहिए? तो कपिंग ऐसे लोग करवाते हैं जो स्पेशली स्पोर्ट्स एक्टिविटी के अंदर या वेट ट्रेनिंग के अंदर बहुत एक्टिव होते हैं, हाइपर एक्टिव होते हैं। वीक में फाइव टू सिक्स डेज अपनी एक्टिविटी करते हैं। जैसे कि जो वेट लिफ्टर्स होते हैं, जो स्विमर्स होते हैं, उनकी बॉडी में बहुत ज़्यादा अमाउंट के अंदर लैक्टिक एसिड जमा होता है, या तो उनकी बॉडी में छोटे मोटे वेयर एंड टीयर होते रहते हैं। तो ऐसे एथलीट्स मोस्टली cupping therapy का सहारा लेते हैं अपनी इंजरी ना हो उसके लिए रिकवरी के लिए, या तो अगर इंजरी हुई है तो उसके रिकवरी के लिए, उसके रिहैब के लिए। फिजियोथेरापिस्ट इसका मैक्सिमम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज तक थेरेपिस्ट या फिटनेस ट्रेनिंग इंडस्ट्री के अंदर भी इसका चलन बहुत बढ़ चुका है। आप देखते होंगे आपके आसपास भी ऐसे ट्रीटमेंट चालू हो चुकी है। इसे लेने का तरीका बहुत सिंपल होता है, इसीलिए ये वाइडली पॉपुलर बहुत ही कम टाइम में हुआ है। जैसे कि इसके लिए आपको दो चीज़ चाहिए बस, एक चाहिए कप और एक चाहिए सक्शन गन। अगर हम बात करें कप्स की, तो कप्स आपको अमेजन पर बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएंगे, within four hundred five hundred rupees पूरा सेट मिलता है आपको। जो बड़े कप्स होते हैं, छोटे कप्स होते हैं, इसकी साइज़ होती है और डायमीटर चेंज होता है हर कप का। किसी का डायमीटर ज़्यादा होता है तो उसे बड़े कप बोलते हैं, डायमीटर कम होता है तो उसे स्मॉल कप्स बोलते हैं। इसके अलावा आपको चाहिए सक्शन गन्स। सक्शन गन होती है जो सक्शन क्रिएट करने में हेल्प करती है, जो कप के ऊपर लग जाती है और आप जैसे ही सक्शन करते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर कप जो हो प्लेस हो जाते हैं, आपकी मसल फेशिया को स्किन को लिफ्ट करते हैं। तो ये बहुत बेसिक प्रोसीजर है। स्टेप नंबर वन is आपके कप को प्लेस करिए आपके मसल के ऊपर, बोन के आसपास नहीं, मसल के ऊपर प्लेस करिए। Step number two is suction gun से आप सक्शन क्रिएट कर सकते हैं। सक्शन तीन तरह के होते हैं। पहला होता है वीक सक्शन, जहाँ पे आप सिर्फ गन को हाफ पुल करते हैं। दूसरा होता है स्ट्रॉन्ग सक्शन और वीक सक्शन के बीच में, which is medium suction, जहाँ पे आप गन को पूरा पुल करते हैं। और थर्ड होता है आपका स्ट्रॉन्ग सक्शन, जहाँ पे आप गन को दो से तीन बार पुल करते हैं, ट्रिगर दबाते हैं। तो ये तीन तरह के सक्शन होते हैं। आप अलग अलग थेरेपी के लिए अलग अलग सक्शन यूज़ कर सकते हैं। हालांकि ये अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है जो हम आगे चल के देखेंगे।
थर्ड स्टेप होता है पंद्रह से बीस मिनट तक उसे आप वहाँ पे रहने दें। अगर स्किन का कलर बहुत ही डार्किश हो जाता है, मतलब रेडिश हो जाता है, ऐसे टाइम के अंदर आपको थोड़ा सा रिमूव करने की ज़रूरत पड़ेगी, वरना आप पंद्रह मिनट वहाँ पे रहने दे सकते हैं। फोर्थ स्टेप होता है इसका लास्ट स्टेप which is कि जहाँ पे उसके ऊपर नॉब होती है छोटी सी, उसे क्लिक कर कर आप इसे रिमूव कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है और आप इसे अलग अलग हिस्सों में लगा सकते हैं। जैसे कि किसी को अगर सर्वाइकल की या नेक की इंजरी है तो वो नेक में इस तरह से प्लेसिंग कर सकता है। किसी को अगर लोअर बैक की इंजरी है तो लोअर बैक में वो इस तरह से प्लेसिंग कर सकता है। किसी को अगर लेग की या नी की इंजरी है तो नी के आसपास वो ऐसे प्लेसमेंट्स कर सकता है। किसी को अगर शोल्डर की और चेस्ट की बैक की इंजरी है तो वो इस तरह से अपने प्लेसमेंट्स कर सकता है। तो ऐसे प्लेसमेंट्स आप कर सकते हैं कपिंग से। प्रोसीजर फिनिश होने की बात करें फ्रीक्वेंसी की, तो कपिंग आप every ten to fifteen days करवा सकते हैं नॉर्मल क्राइटेरिया के अंदर। आप बहुत ही एक्टिव है या आपको कोई इंजरी है, जहाँ पे मैंने डिस्कलरेशन की बात की थी, तो अगर आपका कलर डिस्कलरेशन बहुत ज़्यादा हुआ है तो उसके अंदर आप थ्री टू फोर डेज के बाद भी फिर से करवा सकते हैं, लेकिन आइडियल टाइम होता है टेन टू फिफ्टीन डेज। इसके अलावा ये बहुत तरीके के होते हैं टाइप्स ऑफ कपिंग में, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पहले होता है आपका ड्राई कपिंग जो बहुत ही पॉपुलर है, जो कोई भी कर सकता है। उसके बाद होता है आपका वेट कपिंग। वेट कपिंग के अंदर आपको ब्लड जो है वो निकालना होता है। यहाँ पे आप स्क्रीन पे एक वीडियो देख सकते हैं, इस तरह से ब्लड को रिमूव करते हैं और उसके लिए आपको थोड़ा सा मेडिकल और हेल्थ एंड फिटनेस का नॉलेज चाहिए, हर किसी के लिए नहीं है। उसके बाद है नीडल कपिंग, इसके लिए भी आपको नीडलिंग का थोड़ा नॉलेज चाहिए। इसके साथ साथ आपका होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कपिंग। तो ऐसे कई तरह के कपिंग होते हैं और कप्स में भी आ, कोई प्लास्टिक ग्लास के कप्स होते हैं, कोई बाम्बूस के होते हैं। कप्स भी बहुत वैरायटीफुल कप्स होते हैं। इसके शेप भी अलग अलग होते हैं, कोई स्टार शेप के अंदर होता है, कोई ट्रायंगुलर शेप में होता है, कोई स्क्वायर में होता है, कोई राउंड में होता है, कोई सर्कल में होता है। तो there are many varieties of doing cupping, but इसका जो बेनिफिट्स और फंक्शन है वो हमने जो आगे चर्चा की थी, ब्लड सर्कुलेशन, मसल और स्किन के बीच में थोड़ी जगह करना, पाथवे क्रिएट करना और इंजरी से रिकवर होना, वही होता है। एट लास्ट कपिंग जो आप करते हैं उसके बाद थोड़ा सा कलर का डिस्कलरेशन होना बहुत कॉमन है, तो इसे आप कोई इंजरी ना माने या आप किसी को देखें तो ऐसे कमेंट और क्वेश्चन जो मैंने पहले बोले थे ऐसे कमेंट और क्वेश्चन ना करें, इसका बेस नॉलेज आपके पास होना चाहिए। दूसरी चीज़, कपिंग कब करते हैं, तो कपिंग करने का कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी। जैसे कि अगर आप कपिंग करते हैं तो आपकी स्किन वगैरह जो है उसमें हेयर कम होने चाहिए। अगर हेयर है तो कोई इश्यू नहीं है, लेकिन आप ऑयल का इस्तेमाल करें तो कप जो होंगे वो अपनी जगह छोड़ नहीं देंगे। दूसरी चीज़ होती है कप निकल जाना is very common. तो अगर कप सक्शन आपने किया है वो निकल जाता है तो फिर से लगा दीजिए और थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा अप्लाई करिए तो वो निकलेंगे नहीं। ये सेकंड टिप है। तीसरी टिप है, कपिंग वगैरह जो है उससे पहले बिल्कुल ठंडा या बिल्कुल गर्म मत होइए, बॉडी को थोड़ी सी गर्म रखिए, वार्म अप रखिए, बस इतनी चीज़ें काफ़ी है। आ, इसके साथ साथ कपिंग जब आप करते हैं, अगर आप ज़्यादा समय तक कपिंग को रख देते हैं तो उसमें स्किन का कलरेशन और डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसीलिए मोर परमानेंट मार्क ना रहे, इसीलिए आप उसे जल्दी से within ten to fifteen minutes remove कर दें। तो ये चार टिप्स ऐसी थी जो मुझे लगती थी कि आपको जाननी ज़रूरी है। नाउ आपको कपिंग के बारे में काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी।
Cupping वगैरह again is a subject for physiotherapist and health and fitness experts. तो अगर आपने कभी पहले नहीं किया है तो आप थोड़ा सा बेस नॉलेज इसके लिए ले सकते हैं। अगर आपको कपिंग के लिए कोई भी वर्कशॉप करना है तो मैं यहाँ पे नंबर डाल रहा हूँ, जहाँ पे मैंने एक वर्कशॉप किया था, फ्रेंकली मैं आपसे बता रहा हूँ, doctor Jatin Patel, he is a very good physiotherapist, तो आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी मैं उनका नंबर ऐड कर रहा हूँ। तो I hope कि आपको वीडियो के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कोर्सेज, डाइटिशियन के कोर्सेज, पर्सनल ट्रेनर के कोर्सेज, एनाबॉलिक एनाजेनिक स्टेरॉइड के कोर्सेज करवाते हैं। अगर आप पर्सनल ट्रेनर है, फिजियोथेरेपिस्ट है, डॉक्टर है और आपको आपके क्लाइंट या पेशेंट्स के लिए ऐसे कोर्सेज की इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है तो आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। हमारा अगला बैच आ रहा है third and fourth of July को सूरत के अंदर और भरूच के अंदर। Stay tune with me, dietitian Gautam Jani signing out.